दोस्तों, Bollywood superstar Salman Khan और Shahrukh Khan की सबसे सुपरहिट फिल्मों में से एक करन अर्जुन 26 साल पहले रिलीज़ हुई थी, लेकिन इसके कई किस्से आज भी मशहूर हैं। इस फिल्म की कई यादें दर्शकों के दिलों में आज भी जिंदा हैं। इस फिल्म में इन दोनों सुपरस्टार्स के अलावा Mamta Kulkarni भी अहम किरदार में नजर आई थी और सभी की एक्टिंग की जमकर तारीफें भी की गई थी। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि इस फिल्म में Bindiya का किरदार निभाने वाली अभिनेत्री आज कहाँ हैं, क्या करती हैं और कैसी दिखती हैं? तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि इस फिल्म में Bindiya का किरदार निभाने वाली अभिनेत्री आज कहाँ है। करन अर्जुन फिल्म में Bindiya का किरदार निभाने वाली अभिनेत्री का नाम Mamta Kulkarni है। नब्बे के दशक की एक्ट्रेस Mamta Kulkarni का जन्म 20 अप्रैल 1972 को मुंबई में हुआ था। इन्होंने अपनी पढ़ाई भी यहीं से कंप्लीट की। फिल्मी फैमिली से होने के नाते इन्हें इंडस्ट्री में एंट्री आसानी से मिल गई थी। इन्हें साल उन्नीस सौ बानवे में फिल्म तिरंगा में एक मुख्य अभिनेत्री का किरदार निभाने का मौका मिला था। इस तरह इस किरदार को निभाकर इन्होंने अपने करियर की शुरुआत की। इन्होंने इस फिल्म में इतना शानदार प्रदर्शन किया था कि इनकी पहली फिल्म हिट साबित हुई। इनके शानदार अभिनय को देखकर कई निर्माता प्रभावित हुए और इन्हें अपनी फिल्मों में काम करने का ऑफर दिया, जिन्हें इन्होंने एक्सेप्ट किया और एक के बाद एक कई फिल्मों में काम किया, जिनमें मेरा दिल तेरे लिए, आशिक आवारा, भूकंप, वक्त हमारा है और क्रांतिवीर जैसी सुपरहिट फिल्में शामिल हैं। पर अचानक इन्होंने इस इंडस्ट्री से दूरी बना ली और वापस नहीं आई और इन्हें आखिरी बार साल 2002 में फिल्म कभी तुम कभी हम में समोना का किरदार निभाते हुए देखा गया था। अगर बात की जाए इनके आज की तो यह कुल उनचास साल की हो चुकी हैं और इन बीते सालों में यह पहले से काफ़ी ज़्यादा अलग नज़र आती हैं। इनका वज़न भी पहले से काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है और बढ़ती एज की वजह से इनके चेहरे पर काफ़ी ज़्यादा झुर्रियाँ भी आ चुकी हैं। साथ ही इनकी आंखों के नीचे डार्क सर्कल भी हैं, जिसकी वजह से ये आज पहले से काफ़ी ज़्यादा अलग दिखती हैं और पहले की तरह खूबसूरत भी नहीं दिखती हैं। तो दोस्तों, आपको Mamta Kulkarni की कौन सी फिल्म सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है? हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।